हेलो गाइस, कैसे हो आप सब। मेरा नाम है अभिषेक और यार अभी तक मेरे से कोई भी पूछता था कि चालीस हज़ार रुपये में अगर आपको एक फ़ोन लेना है तो मैं आंख बंद करके एक स्मार्टफोन बाय करता था और मेरा पर्सनली वो फेवरेट स्मार्टफोन रहा है, लेकिन किसी रीज़न की वजह से मैं उसको बाय नहीं कर पाता था। तो लेकिन फाइनली वो फ़ोन मैंने ले लिया है और वो एक बेस्ट ओवरऑल स्मार्टफोन है मेरे लिए, या फिर कोई मेरे से पूछा तो मैं उसको रेकमेंड करता हूँ। अब ऐसा क्यों है सब कुछ आज के इस वीडियो में बताने वाला हूँ। और वो जो स्मार्टफोन है ना, बिल्कुल एकदम क्लोज टू परफेक्ट स्मार्टफोन है, बस एक छोटी मोटी कमियां छोड़ दे तो एकदम परफेक्ट वो स्मार्टफोन बन जाता है अकॉर्डिंग टू माय सजेशन। तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सैमसंग के गैलेक्सी S20 FE 5G के बारे में। यस, ये एक 5G वाला फोन है जो कि snapdragon 865 प्रोसेसर के साथ में आया था, लेकिन इससे पहले सैमसंग का एक 4G वाला वेरिएंट भी आता था सिमिलर फोन का। वो मेरे को भाई वर्स्ट flagship phone लगता था सैमसंग की तरफ से, जिसमें हीटिंग, बैटरी ड्रेन, थ्रॉटलिंग काफी ज्यादा होती थी। गेमिंग के लिए तो वो फोन बिल्कुल ही बना नहीं था, लेकिन वो सारी कमियां सिर्फ प्रोसेसर की वजह से थी, जो कि एक्सिनोस का 990 था। वही कमी सैमसंग ने यहाँ पे पूरी कर दी हमारे snapdragon 865 प्रोसेसर को डाल के। और ये फोन मैंने क्यों बाय किया है सब कुछ बताने वाला हूँ आज के इस वीडियो में। काफी लोगों के मन में डाउट है, मैंने बोला था कि महंगे फोन नहीं खरीदूंगा, तो मैंने क्यों खरीदा है वही बताता हूँ भाई। एक तो जो बिल्ड है इसका वो पीछे से देख सकते हो, यहाँ पे प्लास्टिक है, लेकिन ये मैट फिनिश के साथ आता है, हल्के फुल्के फिंगरप्रिंट्स के निशान आते हैं। लेकिन इसमें जो फ्रेम दिया गया है ना भाई, वो यहाँ पे मेटल का दिया गया है, तो हाथ में जो फील है वो काफी ज्यादा अच्छी देता है। सिर्फ 8.4 mm की थिकनेस पे फोन आता है और 190 ग्राम्स इस फोन का वेट है और काफी ज्यादा कॉम्पैक्ट फोन है यार। 6.43 इंचेस का डिस्प्ले है। मैं कोई भी फोन लेता हूँ ना, सबसे पहले ये देखता हूँ कि भाई डिस्प्ले 6.5 इंच के नीचे ही होना चाहिए, चाहे कितनी भी तगड़ी स्पेसिफिकेशन हो मैं इस फोन को इग्नोर करता हूँ और पर्सनली यूज करने का मन नहीं करता है। तो मेरे लिए वो चीज काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट रहती है। और इस पे ना यार कोई स्क्रैचेस वगैरह भी नहीं आए हैं, देख सकते हो 2-3 महीने इस फोन को मेरे दोस्त ने यहाँ पे यूज किया था, उस जिससे मैंने ये फोन को बाय किया थर्टी थाउजेंड रुपीज में। उसने यहाँ पे पचास हजार के आसपास का ये फोन लिया था। लेकिन आपको बताता हूँ ये डिस्काउंट्स वगैरह में ना भाई इकतालीस से लेके पैंतालीस के बीच में आपको मिल जाता है, सेल वगैरह आती है ना, कोई ऑप्शन आपके लिए बन जाता है। अभी मैं बताऊंगा बाकी स्मार्टफोन से क्यों बेटर है। तो यार मैंने ना कुछ कंपेरिजन भी किया था अपने सैमसंग ए फिफ्टी टू से इस फोन को कंपेयर करके देखा था, तो यहाँ पे कुछ इंटरेस्टिंग रिजल्ट्स है। फोन बिल्कुल भी भारी नहीं लगता है हाथ में, काफी ज्यादा हल्का फील होता है। और इसके जो बेजल्स हैं डिस्प्ले के ऊपर वो यहाँ पे आप देख सकते हो, वो बहुत ज्यादा नहीं है, मतलब थोड़े से बड़े आपको लगेंगे, लाइक जैसे सैमसंग के ए फिफ्टी टू में दिए गए ना, वैसे कुछ बेजल्स यहाँ पे दिए गए हैं। लेकिन ये जो डिस्प्ले है ना भाई 6.4 इंचेस का एक सुपर एमोलेड डिस्प्ले है, जो कि 120 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ आता है। और जो ब्राइटनेस भी है वो काफी ज्यादा अच्छी है, मतलब 800 निट्स तक चली जाती है। लेकिन ना इस फोन के अंदर एक चीज मेरे को कमी लगी है, जैसे कैमरा वगैरह आप आउटडोर में यूज करोगे ना तो ये ब्राइटनेस काफी जल्दी ड्रॉप कर लेता है। मैंने इसको साइड बाय साइड कंपेयर करके देखा था अपने सैमसंग ए फिफ्टी टू से, तो वो एक चीज मैंने नोटिस की है। लेकिन इसकी हम और भी ज्यादा टेस्टिंग करेंगे अपकमिंग वीडियो, जैसे कि battery drain test, speed test, तो वहां पे और ज्यादा इन्फॉर्मेशन दूंगा और इसका फुल रिव्यू भी लेके आऊंगा और आपको बताऊंगा कि आपको ये बाय करना चाहिए। और यार इसके अंदर ना अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर भी मिल जाता है सुपर एमोलेड डिस्प्ले के साथ, ऐसा नहीं है कि साइड माउंटेड दिया गया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो सैमसंग का भाई टिपिकल है, बहुत ज्यादा स्लो नहीं, बहुत ज्यादा फास्ट नहीं। इस फोन के अंदर डुअल स्टीरियो स्पीकर्स मिल जाते हैं भाई, flagship killer phone है तो वो तो होना ही था।
अब क्वालिटी वगैरह भाई एकदम कमाल की आपको मिल जाती है। जो साउंड है भाई कहीं से भी आपको लाउडनेस की कमी नहीं लगेगी, डेप्थ है और क्वालिटी भाई काफी ज्यादा कमाल की है। अभी मैं सैंपल सुना दूंगा आपको। एंड हेडफोन जैक तो नहीं है इसके अंदर, लेकिन अगर आप टाइप सी वाला डोंगल यूज करोगे जो कि आई थिंक सैमसंग बॉक्स में नहीं देता है, तो अगर आप थर्ड पार्टी यूज करोगे तो उससे जो क्वालिटी आएगी वो काफी बढ़िया आने वाली है।
Spending millions every day. Dash करो मित्रों, फ्लैश करो lights on.
तो जैसा आपने देखा भाई स्पीकर इसके अंदर तगड़े हैं भाई। अब आ जाते हैं यार प्रोसेसर के ऊपर। snapdragon 865 प्रोसेसर यहाँ पे दिया गया है, 5G वाला, बैंड्स की कोई कमी नहीं है भाई, 10-11 बैंड्स आपको मिल जाते हैं इसके अंदर बड़े आराम से। कैरियर एग्रीगेशन की बात करें तो 4G प्लस का सपोर्ट इस फोन में आपको मिल जाता है, लेकिन वो बिल्कुल भी कंसिस्टेंट नहीं है, आता जाता रहता है। और मैं पर्सनली बताऊं तो भाई मेरे को अभी भी एक बार भी इसके अंदर 4G प्लस नहीं दिखा एयरटेल की सिम के साथ, तो, तो वो थोड़ी इशू हो सकता है मे बी, पर मैं हाँ उसको रिव्यू में कवर करने की कोशिश करूंगा। पर यार इसकी जो परफॉर्मेंस है ना, गेमिंग वगैरह मैंने इसके अंदर करके देखी भाई इक्कीस बाईस बाईस किलो आराम से हो रहा है। मतलब सैमसंग के फोन के अंदर भाई मैं एक्सपेक्ट नहीं करता हूँ कि गेमिंग में कर पाऊंगा। तीसरा फोन होगा जिसमें मैं गेमिंग कर पा रहा हूँ और कोई दिक्कत नहीं है भाई, सिक्सटी एफ पी एस पे आप कर सकते हो। नाइन्टी एफ पी एस का इसके अंदर ऑप्शन आपको नहीं मिलता है पबजी के अंदर, जैसा मेरा मी टेन टी में मिलता है। लेकिन हाँ आई सेटिंग्स इसके अंदर इनेबल है तो उसकी कोई टेंशन नहीं। और काफी ज्यादा स्टेबल प्रोसेसर है 865 भाई, थ्रॉटल वगैरह नहीं करता है, कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस देता है, हीट भी ज्यादा नहीं करता है। लेकिन हाँ आउटडोर में इसकी जो ब्राइटनेस है वो थोड़ी सी कम हो जाती है, वो मे बी थोड़ी बहुत परफॉर्मेंस या फिर हीटिंग को रोकने के लिए किया जाता होगा, तो वो कोई बहुत बड़ी बात नहीं है यार। मैंने बहुत सारे फ़ोन्स देखे हैं, इवन मेरा iphone 11 भी भाई ब्राइटनेस ड्रॉप कर लेता है, तो मैं क्या ही बोलूँ। लेकिन हाँ उसको हम बैटरी ड्रेन टेस्ट में एकदम एक्सटेंसिवली टेस्ट करने वाले हैं, तो उसके लिए स्टे ट्यून्ड रहना भाई। लेकिन हाँ ओवरऑल मैं बोलूँ भाई अगर गेमिंग वगैरह भी करनी है ना तो उसमें भी आपको कोई निराशा नहीं आएगी। पहला सैमसंग का फोन होगा जिसको मैं रिकमेंड कर पाऊंगा उस प्राइस रेंज में गेमिंग के लिए, एक्सिनोस नहीं है इसीलिए। अब आ जाते हैं कैमरास के ऊपर ना यार, यहाँ पे तीन कैमरे दिए गए हैं पीछे, जैसे आप देख सकते हो। अब सैमसंग के भाई आपको पता है कैमरास के मामले में कमाल होते हैं। जो टेलीफोटो लेंस है वो थ्री एक्स ऑप्टिकल जूम के साथ आता है और थर्टी एक्स तक आप हाइब्रिड जूम कर सकते हो, मतलब उसके अंदर ऑप्टिकल और जो डिजिटल जूम होती है ना, एक तो ऑप्टिकल में तो क्वालिटी लॉस नहीं होता है, डिजिटल में क्वालिटी लॉस होता है, उसको मिक्स करके जूम करता है। और उसके रिजल्ट्स वगैरह आप यहाँ पे देख सकते हो भाई, जो main camera, ultra wide angle lens, ten X, twenty X, thirty X, मैं बोलूंगा भाई थ्री एक्स ऑप्टिकल में काफी ज्यादा कमाल के शॉट्स आ जाते हैं। टेन एक्स तक भी जाते हो तो यूजेबल रहते हैं, लेकिन ट्वेंटी और थर्टी एक्स में मेरे को उतने ज्यादा कुछ कमाल के नहीं लगे। लेकिन स्टिल यार आपके पास ऑप्शन है, आप उनको यूज कर सकते हो। काफी फोन्स में ये फीचर आपको नहीं मिलता है। थ्री एक्स ऑप्टिकल जूम वाला लेंस तो दिया गया है, लेकिन आप इसको पोर्ट्रेट मोड में यूज नहीं कर सकते हो। पोर्ट्रेट मोड जो है ना वो यार वो डेप्थ सेंसर नहीं है भाई इसके अंदर, <laughs> डेप्थ सेंसर का कोई काम नहीं होता है भाई, तो डेप्थ सेंसर नहीं भाई, वो है ना सॉफ्टवेयर को यूज करके पोर्ट्रेट मोड देता है आपको। अगर आई विश इसके अंदर सैमसंग अपडेट के थ्रू टेलीफोटो लेंस के साथ पोर्ट्रेट मोड को एनेबल कर देना भाई, सोने पर सुहागा हो जाएगा। लेकिन मेरे को पता है सैमसंग वो नहीं करने वाला है, क्योंकि सैमसंग इस फोन को अपने एकदम टॉप ऑफ द लाइन जो flagship लाख रुपए वाले फोन है ना उनसे भाई डिफरेंशिएट करने के लिए ये चीज करता है। लेकिन फ्रंट फेसिंग कैमरा है भाई वो बत्तीस मेगापिक्सल का है, कमाल की क्रिस्प फोटोज आप क्लिक कर सकते हो। डायनेमिक रेंज काफी अच्छी रहती है, बैक कैमरा हो, फ्रंट फेसिंग कैमरा हो, अल्ट्रा वाइड हो, इवन की टेलीफोटो लेंस में भी काफी अच्छी होती है। लाइट कंट्रोल इस फोन का काफी ज्यादा कमाल का है, हल्के फुल्के कलर्स को यार ये बूस्ट करता है, स्किन टोन्स वगैरह काफी अच्छी प्रोड्यूस कर लेता है। पर एक चीज बताना चाहूंगा, मैंने इसको सैमसंग के ए फिफ्टी टू से कंपेयर किया था, साइड बाय साइड इमेजेस आप यहाँ पे देख सकते हो।
और भाई मैं शॉक हो गया था कि आप किसी भी बंदे को इमेजेस दिखाओगे तो ए फिफ्टी टू की इमेज पिक करेगा। मैं ऐसा नहीं कह रहा हूँ कि इस फोन का कैमरा बेकार है ए फिफ्टी टू के कंपैरिजन में, लेकिन जस्ट आप किसी को इमेज दिखाओगे ना भाई तो जो ए फिफ्टी टू है वो कलर को थोड़ा ज्यादा बूस्ट करता है और दिखने में प्लीजिंग लगती है फोटोज। तो मतलब जस्ट एक आइडिया दे रहा हूँ कि सैमसंग पच्चीस हजार रुपए में भी कितना तगड़ा कैमरे वाला सेटअप वाला फोन दे रहा है ए फिफ्टी टू के रूप में। तो ये इंप्रेसिव चीज है कि वो अपने सैमसंग के एस ट्वेंटी एफ ई को भी काफी सारी चीजों में बीट कर रहा है कैमरा के मामले में, और वीडियो परफॉर्मेंस में भी भाई कहीं से भी ए फिफ्टी टू पीछे नहीं है। एस ट्वेंटी एफ ई की तो भाई बात ही अलग है, काफी कमाल की वीडियोस आप रिकॉर्ड कर सकते हो।
ऑडियो आप देख सकते हो कैसा आ रहा है, कैसी स्टेबलाइजेशन है, सब कुछ कितना वाइड हमें व्यू देखने के लिए मिल रहा है। अभी मैं बैक कैमरे पे भी सुनी भी थर्टी एफ पी एस पे कोई दिक्कत की बात नहीं है। यहाँ पे मेरे को अल्ट्रा वाइड एंगल पे स्विच करने का भी ऑप्शन है और मेन कैमरा है और ये यहाँ पे टेलीफोटो लेंस है और तीनों में स्टेबलाइजेशन कैसी मिल रही है, किस तरीके से स्विच कर रहा है, एकदम बढ़िया तरीके से कर रहा है, मेरे को ऐसी कोई भी दिक्कत नहीं आ रही है अभी तो। ये वाली वीडियो अभी ten eighty P sixty F P S पे रिकॉर्ड हो रही है और कैसी स्टेबलाइजेशन वगैरह देखने के लिए मिल रही है फ्रंट फेसिंग कैमरा में वो आप देख सकते हो। बाकी यार मैं इसमें भी बैक कैमरा में एक बार स्विच करके देखता हूँ क्या हो। तो बैक कैमरा में मैं जैसे यहाँ पे स्विच करता हूँ तो देख सकते हो यहाँ पे कोई भी अल्ट्रा वाइड और टेलीफोटो लेंस पे जूम करने का ऑप्शन नहीं है, तो वो सिर्फ आप थर्टी एफ पी एस पे कर सकते हो। और एक चीज़ और यार कि यहाँ पे ना बैक फेसिंग कैमरा में अगर आपने नोटिस करा होगा जो ऑडियो ना वो कट जाता है। ये वाली वीडियो फोर के सिक्सटी एफ पी एस पे रिकॉर्ड हो रही है एस ट्वेंटी एफ ई के फ्रंट फेसिंग कैमरा से। ये सबसे ज़्यादा स्पेशल चीज़ है यार इस एफ ई की, फोर के सिक्सटी एफ पी एस किसी फ़ोन में नहीं मिलता है और कैसी स्टेबलाइजेशन ऑडियो वगैरह मिल रहा है वो आप यहाँ पे देख सकते हो। और मैं बैठ सकता हूँ क्योंकि दोनों में फोर के सिक्सटी एफ पी एस का ऑप्शन है, बट हाँ यहाँ पर फोर के सिक्सटी एफ एस में टेलीफोटो, मेन कैमरा और अल्ट्रा वाइड पे आप स्विच नहीं कर सकते हो।
बैक हो चाहे फ्रंट फेसिंग कैमरा हो, फोर के सिक्सटी एफ पी एस तक वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो। टेन एटी पी सिक्सटी एफ पी एस में भी बैक फ्रंट दोनों में शूट कर सकते हो और टेलीफोटो लेंस में भी सैमसंग ने यूज किया है। और एकदम ना बहुत जूम कर देते थे जैसे थर्टी एक्स पे, तब भी एकदम स्टेबल रखने की कोशिश करता है कैमरा का तो। और वहां पे ना आपको व्यू भी देखने के लिए मिलता रहता है जैसा आप देख सकते हो। लेकिन कैमरा के मामले में भाई सॉलिड है कैमरा, भाई बहुत कमाल के मेरे को लगे इस फोन के, मजा आ गया भाई। बैटरी की बात करें फोर्टी फाइव हंड्रेड एम एच की बैटरी है, ट्वेंटी फाइव वॉट की चार्जिंग को सपोर्ट करता है, लेकिन बॉक्स में सिर्फ पंद्रह वॉट का चार्जर है। भाई क्यों क्यों सैमसंग क्यों चार्जर देना, मतलब एहसान सा हो गया हमारे ऊपर। लेकिन यार कोई बात नहीं, ये फोन यहाँ पे सपोर्ट करता है वायरलेस चार्जिंग को और फिफ्टीन वॉट तक का यहाँ पे इनपुट ले लेगा वो। और रिवर्स वायरलेस चार्जिंग मतलब आईफोन में इसके ऊपर रख के चार्ज कर सकता हूँ क्योंकि उसमें वायरलेस चार्जिंग है मेरे इलेवन के अंदर, तो फोर पॉइंट फाइव वॉट की चार्जिंग को सपोर्ट करेगा। स्लो है लेकिन भाई काम आ जाता है कभी कभी। बैटरी लाइफ से मेरे को अभी तक तो कोई इशू नहीं आया, लेकिन भाई वो डिटेल में बात करेंगे अपने रिव्यू के अंदर, तो उसके लिए वेट कर लेना आप। बाकी यार यहाँ पे ना एंड्रॉइड वर्जन की बात करें तो एंड्रॉइड इलेवन मिलता है, वन यू आई थ्री पॉइंट वन आपको मिल जाता है। सैमसंग के साथ ना एक अच्छी चीज है कि A series, note series, S series, अब ये एस सीरीज के अंदर आता है तो इसके अंदर तीन साल के मेजर ओएस अपडेट्स आपको मिलेंगे। तो एंड्रॉइड इलेवन तो आया है, एंड्रॉइड ट्वेल्व, थर्टीन, फोर्टीन, भाई एंड्रॉइड फोर्टीन तक का सपोर्ट है इस फोन के अंदर। सिक्योरिटी पैचेस सैमसंग रेगुलर देता है और अपडेट वाले flagship phone है तो सैमसंग के जितने flagship वाले फीचर्स हैं वो ए सीरीज तक में आते हैं, तो इसमें तो भाई आना पक्का ही है। तो ये चीज मेरे को सैमसंग के साथ काफी ज्यादा कमाल की लगती है। अब इनके वन यूआई में सारे जितने स्पेशल फीचर्स होते हैं
क्योंकि flagship phone है तो सब कुछ यहाँ पे दिया गया है। जैसे कि सैमसंग पे का सपोर्ट आपको मिल जाता है वायरलेस पेमेंट्स करने के लिए काफी ज्यादा यूजफुल है और मैं काफी ज्यादा इस फीचर को यूज करता हूँ। नॉक सिक्योरिटी मिल जाती है हार्डवेयर लेवल की, जो कि काफी तगड़ी सिक्योरिटी है। सिक्योर फोल्डर मिलता है, ऑल्ट जी मिलता है, सैमसंग का डेस्क का सपोर्ट भी मिल जाता है। मतलब अगर मैं चाहूँ तो अपने इस मॉनिटर भाई साहब को इससे कनेक्ट कर सकता हूँ और काफी बढ़िया तरीके से एक्सपीरियंस मिल सकता है मेरे को पीसी लाइक। इसके अंदर LG lighting, side panel, screen recording, yes call recording भी इस फोन में मिल जाती है क्योंकि सैमसंग का डायलर है। लेकिन सैमसंग की कॉल रिकॉर्डिंग मैंने एक चीज नोटिस करी है कि कभी-कभी ना वो कॉल को रिकॉर्ड करने का ऑप्शन तो दिखता है लेकिन उस पर क्लिक नहीं कर सकते हो आप। बाकी आई पी सिक्स एट जैसा मैंने बताया, वाटर एंड डस्ट रेजिस्टेंस आपको मिल जाता है। एक कमाल की चीज है, इसके अंदर जो टाइप सी पोर्ट दिया गया ना, ये यूएसबी 3.2 है। नॉर्मल फोन्स के अंदर आपको यूएसबी 2.0 मिलता है। जैसे गाइस मैं यहाँ पे मैकबुक यूज करता हूँ तो इसमें थंडरबोल्ट पोर्ट है, काफी ज्यादा फास्ट है और इसके अंदर भी तो बहुत ही मस्त तरीके से मैं डेटा वगैरह यहाँ पे ट्रांसफर कर सकता हूँ, इसलिए काम आता है। बाकी एक और चीज, सैमसंग के अंदर जो मल्टी विंडो का सपोर्ट मिलता है, मल्टी टास्किंग होती है, वो बेस्ट होती है। लाइक किसी भी फोन के अंदर आप यूट्यूब चलाने की कोशिश करो, आप ना उसको ऊपर करोगे तो यूट्यूब क्रॉप सा हो जाता है, लेकिन सैमसंग में अगर आप वीडियोस वीडियोस का साइज भी छोड़ोगे तो वो रख लेता है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो, आपको समझ में आ जाएगा। तो साइड पैनल मिलता है, वहां पे सारी कस्टमाइज करके रख सकते हो सारी चीजें, और इसके अंदर गुड लॉक का सपोर्ट भी आपको मिल जाता है। तो हाँ, कस्टमाइजेशन अलग ही लेवल पे होता है, उसके लिए एक डेडिकेटेड वीडियो बनाऊंगा अगर आप बोलोगे तो। बाकी प्राइस के जैसे मैंने बताया भाई 41 से लेके 45,000 के आसपास मिल सकता है। मैंने ये फोन 30,000 में बाई किया है और मेरे को नहीं लगता पर्सनली 30,000 रुपीज में इससे बेस्ट कोई smartphone है। यस, आपको अभी मार्केट में Poco X3 GT, Nord 2 मिल जाएगा, तो वो सब आपके लिए आपके मैटर करती हैं, तो डेफिनेटली आप उन फोन को भी देख सकते हो। लेकिन पर्सनली भाई मैं जो फोन यूज करने वाला हूं वो यही है, सैमसंग का गैलेक्सी S20 FE। मे भी मैं आईफोन पर स्विच कर सकता हूं, लेकिन मेरे को बड़े फोन पसंद नहीं है। और यार जो आईफोन्स होते हैं ना, वो बड़े वाले वो बहुत बड़े होते हैं, और जो छोटे वाले होते हैं उनके अंदर बैटरी लाइफ अच्छी नहीं होती है, इसलिए मैं यूज करना पसंद नहीं कर पा रहा हूँ। उतने ज्यादा पैसे खर्च करके मेरे को वो भारी भी लगेगा फिर और बैटरी लाइफ भी अच्छी नहीं मिलेगी, इसलिए मैंने आईफोन एसई लिया था और इसीलिए मैंने s20 fe यहाँ पे बाई किया है। सो गाइस अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही। इस samsung s20 FE का रिव्यू आप देखना चाहते हो मुझे बताना भाई, मैं इसको एक्सटेंसिव टेस्ट करूंगा, बैटरी ड्रेन टेस्ट देखना है, यस वो वीडियो मैं बनाने वाला हूँ, आप बोलोगे भी ना तब भी बनाऊंगा। तो अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया लाइक करो, चैनल को कर लो सब्सक्राइब यार, और कौन सी वीडियोस देखनी है कमेंट्स में बता देना। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वाली वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।